नमस्कार, आप देख रहे हैं नाइन Tak Bihar. आपको बता दें कि 112 कंट्रोल का नाम आपने सुना होगा, जिस पर किसी भी घटना की जानकारी दी जाती है और तुरंत पुलिस वहां पहुंचती है। लेकिन सीवान जिले में यह पूरी तरह काम कर रहा है कि नहीं, इसकी जांच करने पहुंचे थे बीएमपी के डीजी अमरिंदर कुमार, जहां उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर देने के बाद DG A K Ambedkar, Saran range के डीआईजी बी कन्नन और एसपी शैलेश कुमार सिन्हा ने अंबेडकर भवन में स्थित डायल 112 कंट्रोल रूम का निरीक्षण कर चेक किया कि 112 कितनी तेजी से कार्य कर रहा है। यही नहीं, निरीक्षण के दौरान कंट्रोल रूम में तैनात कर्मी से डायल 112 के संबंध में पूछताछ किया गया, जहां सही जवाब नहीं मिलने पर फटकार भी लगाई गई। डीजी ए के अंबेडकर ने बताया कि पुलिस डिपार्टमेंट को तकनीकी रूप से मजबूती को लेकर के कई तरह के तैयार किया जा रहा है। कई तरह से आम लोगों के पुलिस से सहयोग लेने के लिए कई फ़ोन नंबर डायल करते हैं और मदद समय पर पहुंच सके इसके इंतज़ार में खड़े रहते हैं। आपको बता दें कि 112 डीजी ए के अंबेडकर ने एक जांच के दरमियान कर्मियों पर भड़क गए। उन्होंने कहा कि कंट्रोल रूम में मौजूद कर्मियों से कि वाहन को सूचना दो, जिसके बाद कर्मी गोपालगंज मोड़ स्थित 112 अस्पताल मोड़ जाने की सूचना दी, लेकिन यह स्पष्ट नहीं हो सका कि कहाँ जाना है और किसके यहाँ जाना है। जिसके बाद डीजी ने कहा कि 112 को स्पष्ट जानकारी देनी देनी है कि हम कहाँ से बोल रहे हैं और कहाँ जाना है, जिसके बाद तुरंत वहाँ उसको पहुँचना है। वहीं डीजी के साथ आए अन्य पदाधिकारियों ने इसकी शिकायत किया तो जिले में एक सौ डायल वन घटनास्थल पर पहुंचने में समय लगता है, जिस पर डीजी ने नाराजगी जताई। तो आपको बता दें कि इस पूरे मामले पर सिवान एसपी क्या कहते हैं। सिवान एसपी शैलेश कुमार सिन्हा ने बताया कि बीएमपी डीजी ए के अंबेडकर ने डायल एक सौ बारह कंट्रोल रूम का निरीक्षण कर निरीक्षण के दौरान सारी चीज़ों का बारीकी से जांच किया गया। यहाँ लगे कंप्यूटर सिस्टम कार्यरत है या नहीं, नेटवर्क प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं, 112 पर लोगों को कॉल आने के बाद पुलिस का क्या रिस्पांस है, इसको लेकर के तमाम जांच की गई। देखिए रिपोर्ट।